की कि ए और जो है इस प्ड़ेशए को हम लोग पड़े गी तो प्यारे विधर्थियों स्वागेत है अपने सत्तेिके टीञुश taल लाइट सेस्ट में हमęt लोग हमिशा की तरह अपने इस सेसन नहीं है बराबर नहीं तो प्यारे विधार कट वप हम ने चुंए कहन थी बहुत आएकशन रही अतुशOOOO कियों निवली की में से किन आउसकता होती है मतलब की हड्यों और अपने दातों के निरमान है को सब् Seungkow हो सकता होती है तो अपना option पहला जो है वो इस परकार से है sodium और potassium option B है लोहा और calcium option C है sodium और calcium and option D जो है वो calcium और phosphorus है तो जल्दी से answer दीजिए जल्दी से answer दीजिए ओके प्यारे विदार्कियों चलो जल्दी से बताओ सबास MS चौधरी चौटन सौरब नेगी जैहिंड बई जैहिंड वेरी गूड सबास पहले सबास हां मेरे प्यारे विदार्कियों आपको पता ही होगा कि हमारी हडिया और जो दात जो होते हैं और प्लस मैं यह भी कह सकता हूं दातों के ऊपर जो अपने शरीर का सबसे कठोर भाग पाया जाता है जिसे मैं कहता हूं इनेमल वह भी जो है अपने केल्सियम और पॉस्पोर से मिनकर बना होता है यह चीज हमें ध्यान में रखना है मेरे प्यारे विदार्कियों आपको पता होगा कि हमारे शरीर में केल्सियम की मात्रा पर जो कंट्रोल करती है वह गरंती कौन सी है तो वह है पैरा था मत्रा भी हार्मों चुक शो हता है वह चैलसियम के मातरा पर नेंत्रन करता है जब इस हार्मों की कमी हो जाती है तो हमारे अस्तिय दात् इनेमल सब क्या पढ़ जाते खते हमें गें और अगले कुसमस की तरफ चलेंगे और अग्ला क्यंसर्ण S कि यूरिया किस में बनता है बहुत अच्छा कि यूरिया जू है तो प्यारे विदार्तियों बेज जिज़क जल्दी से आंसर दीजिए पूरे आप्शनों को पढ़ने के कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि किसी भी चीज का बनना या संग् वो कहां पर हो सकता है तो जल्दी से आंसर दीजिए अगर कोई भी चीज बनती है या संग्रित होती है तो वो कहां पर होगी पता ही होगा आपको सिदी सी बात है वो हमारे लेबरोटी में होगी बनाने का कारी हम लोग जो है अपनी लेब में ही करते है तो सिदी सी बात है आंसर अपना लेबोरिटी होगा और लेबोरिटी हम लोग जो है किसको बोलते हैं यकरत को बोलते हैं यानि कि हमारे ये सरीर की क्या है लेबोरिटी सरीर की प्रियोग शाला भी हिसे हम लोग कहते हैं तो सिदी सी बात है कि बनाने का कारियर संगरण का कारियर ये सब का कारियर कौन करेगा यह हमारी द्योग शाला ही करेगी यानि आप्शन नमबर ए जो है इसका आंसर राइट हो जाएगा यस आगे चलते हैं next questions की तरफ चलेंगी और अगला हमारा जो है इस परकार से उसरजन तंतर की एकाई माना जाता है बहुत अच्छा क्योंसन है वही उसरजन तंतर की एकाई सोच मज़ के आंसर दीजी क्या होगा जल्दी से कोसंस का आंसर दो उस्षजन तंतर की एकाई माना जाता है किसको माना जाता है वही उस्षजन तंतर की एकाई हम लोग किसको कहेंगे सिसु कुमार एमेश चादरी चौटन ओकी सिसु कुमार थर्ड में बाई कोई बात में शोल्दे टार्गेट एक कोसंस ए आ रहा है बहुत अच्छा सावाद वेरी गुड यास मेरे प्यारे विदार्टिओं हमारे सरीर का सबसे पर्मुक उत्सरजन तंतर वाला पार्ड कोंसा है वह है वक्र यन कि किड्णी और किड्नी में आपको पता है अपने क्या पाया जाता है नैफरों और यही नेफरों जो है अपने इस वक्र की स्रचनातमक और करिवां की काई माने जाती है और उससदर तंदर के भी हम लोग इसको स्रस्चनातमक क्रिवां की कहते हैं यानि कि हमारा option जो है ए जो है बिल्कुल correct answer है मेरे प्यारे विदार्थी ये neuron जो है ना वो तंत्री का तंत्र तंत्री का तंत्र ये तंत्री का तंत्र की जो है सरचनातमक वा किरियातमक एकाई है बराबर यास आगे चलते हैं अपन next questions की तरफ पूछ चलेंगे और अगला हमारा question इस परकार से जल का बरफ में बदलना परिवर्तन है तो कल भी मैंने आपको बताया था और ये example भी लेकर के बताया था कि ये कौन सा परिवर्तन है तो बिना सोचे समझे जल्दी से आंसर दीजे इस question में हम लोग ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे कि जल का बरफ में बदलना परिवर्तन है क्विस्परकार का परिवर्तन है रासानिक बोतेक या अंतरिक या उक्टमे से कोई नहीं तो जल्दी से questions का आंसर दो भई क्या होगा अपने question number fourth का आंसर बेजो क्या होगा fourth number questions का आंसर दो भई क्या होगा जल्दी से very good fourth में भी आंसर आ रहा है बोतेक यास एमेच चौदी चौटन शॉल्जर अचल सिंग बहुत अचल सहबाज तो प्यारे विदार्तियों कल हमने एक पढ़ा था भोतिक परिवर्तन और एक रासानिक परिवर्तन रासानिक परिवर्तन जैसे कि हमने देखा था कि गेउं से आटा बनता है और आटे से वापस गेउं नहीं बना सकते तो वो कौन सा होता है रासानिक और हमने ये पढ़ा था कि पानी से बरफ और बरफ से वापिस क्या बनता है पानी तो यह हमारा कौन सा हो जाता है भूतिक परिवर्तन तो सिधी सी बात है कि बी नमबर आप्शन जो है यह हमारा क्रेक्ट आंसर हो जाएगा ओके या आगे चले हम लोग अपने next questions की तरफ चलेंगे अगला हमारा questions जो है वो question number 5 लोहा है लोहा क्या है इस में से लोहे का पर्तिक बताना है देख लो यह परतिक की पोच लिया कि लोहे का पर्तिक क्या है एफ या एल या यूर या अंन तो जल्दी से बताइए इन वेसे लोहे का परत्री कॉन सा है इतना सिंपल क्यूशन है 5 नंबर अब देख लो 5 नंबर से तो सिंपल क्यूशन कोई होई नहीं चाकता सिधी सी बाते लोहाई क्या है जल्दी से आंसर दो लोहा है very good सौरब नेगी का सबसे पहले आंसर आया है अचल सिंग बहुत अच्छा सबास सौरब नेगी FE 26 बहुत अच्छा सबास बहुत अच्छा तो मेरे प्यारे विदार्तियों लोहा लोहा जो है न वो FE होता है यनि की FE मतलब option number A जो है वो हमारा क्रेक्टांस हो रहा है लोहा और प्यारे विदार्तियों सरवादिक जो है वो लोहे की मात्रा जो है वो किस में पाई जाती है हरी सब्जियों में पाई जाती है ये चीज ध्यान में रखना हरी सब्जियों में जो है वो लोहे की मात्रा जो है तब से अधेक पाई जाती है आगे चलते है next questions की तरफ चलेंगे next question number 6 6 number question है कि सार लिटमस पैपर को बदलता है किस में बदलेगा जल्दी से questions का आंसर दो जल्दी से questions का आंसर दो जल्दी से questions का आंसर दो कुंदन सेंग ए जैहिंद सौरब नेगी बहुर अच्छा लाल से नीला कुंदन सिंग भी ओके मेरे प्यारे विदार्तियों हमने पढ़ा था अमल अमल जो होता है वो अनेल यानि कि अमल जो है वो नीले लिटमस पैपर को लाल लिटमस पैपर में बदलता है तो शिदी सी बात है कि शार जो है वो किसको किस में बदलेगा शार जो है वो लाल से नीले में बदलेगा यानि कि option number B जो है वो हमारा correct answer होगा बराबर ना यास आगे चले हम लोग अपने next questions की तरब चलते हैं अगला हमारा question जो है वो इस परकार से है question number 7 question है कि निमन में से कौन सा कतन जो है वो असत्य है तो जल्दी से questions का answer दो कौन सा question जो है वो असत्य है कौन सा कतन जो है वो असत्य है proton प्रमानों के नाभिक में होते है neutron प्रमानों के नाभिक में होते हैं इलेक्टान lagata nabhi kyaсь चारों चकर लगाते रहते हैं कौन सा कफन जो है वह आ शकती है जल्दी से बताओ कॉन सा कफन जो है वह आफ सकती है तो क्या होगा ब्यारेविदार्तियो कि जल्दी से आंसो दो भई प्रोटस ह्वार्वानू के नाबिक में होते हैं यह सही एक नहीं है जल्दी से आंसर दो क्या होगा अनूच कुमार भी अचल सिंग भी शौधी चोटन भी बहुत अच्छा सोलजर सौरभ नेगी लग्की राज़ चिवंध में भी अच्छा सावास तूबी आंसर है कि नूट्रान परमानो के नाबिक में नहीं होते हैं तो बई नूट्रान तो जो होते हैं वो परमानो के नाबिक में ही पाए जाते हैं सही बात है ना हमने देखा था कि हमारा ये परमानू होता है इस परमानू के बीच में ये क्या होता है नाबिक होता है और हमने ये चीज़ देती है कि नाबिक में जो है वो प्रोटॉन प्लास न्यूट्रॉन होता है और इसके चारों तरब जो है वो क्या पाया जाता है इलेक क्वेश्ट की तरफ चलते हैं और अगला हमारा क्वेश्ण जो है कुछ इस प्रकार से हैं ओके कुशन नमबर एट ताप का सरवादिक सूचालक है सबसे अधिक सूचालक भई कौन सा है ताप का बहुत अच्छा क्यों है जल्दी से क्वेश्ण का आंसर दो क्या होगा सोना चांदी ताबा और लोहा क्वेश्ण नमबर एट जल्दी से आंसर दीजे भई का आप का सरवादिक जो है वो सूचालक है कौन है जल्दी से क्वेश्ण का आंसर दो चांदी तंबा चंदी तंबा चंदी तंबा यह आ रहा है क्या बात है राध्य मंजू सी आंसर आ रहा है तंबा अरे बैई इससी आंसर नहीं होगा सौरब नेगी सी आंसर नहीं होगा बैई चांदी होगा सिदी सी बात है कि चांदी जो है वो विदूत की सरवादिक क्या होती है विदूत की सरवादिक सूचालक होती है तो सिदी सी बात है कि यहाँ क्या होगी उसमा की भी जो है वो सूचालक ही होगी ताप की भी वो क्या होगी सरवाद ने तांबे में हमारे सरवाधिक विदूत की सूचारण नहीं होती है यह चीज ढिएन में रखना एक उपयोग्त जरूर्च वहां पीज हम लोग लेकिन आप उप्योट देखोगे तो वहां पर मैंने बता रख रखाए कि तांबे का उपयोग उता है तुर्षन से ना आएं एक लाल फूल को यदि नीले प्रकास में देखा जाए तो यह दिखेगा कैसा दिखेगा भई फिजिक्स का क्यूसन है बहुत अच्छा क्यूसन है जल्दी से क्यूसन का आंसर दीजिए 9 नॉम्बर क्यूसन का आंसर दो कि एक लाल फूल को यदि नीले प्रकास में देखा जाए तो यह दिखेगा कैसा दिखेगा बैंगनी लाल सफेद हुआ काला कैसा दिखाई देगा राम राम राहूल सर राम राम भाई कोई बात नहीं सौरब नेगी ओकी नाइन्थ में डी आंसर आ रहा है एमेच चोटन सौरब नेगी लखी राजपूद बहुत अच्छा भाई सवास ठीक है भाई ठीक डी डी एफ सवास कैसा दिखाई देगा भई तो सिधी सी बाते की काला ही दिखाई देगा यनि कि एक लाल फूल को यदि नीले प्रकास में देखा जाए तो वो काला दिखाई देगा सिधी सी बाते राइट है या आगे चलते भई इस कुछन को भी कई बार हम लोगों ने पढ़ लिया और इसका रिजन भी मैं आपको पहले बता चुका हूँ क्यूशन नमबर 10 लेंज की सकती का मातरक होता है लेंज किसकी सकती का मातरक होता है डायप्टर, केंडिला, मौल या केलविन लेंज की सकती का मातरक क्या होता बही जल्दी से क्यूशन का आंसर दो क्या होगा लेंज की सकती का मातरक शबाज, ओके, ए आंसर आ रहा है बही सबका, वेरी गोड अचल सेंग, बहुत अच्छा, बही रादे मांज बी आंसर केछे आ रहा है, केंडिला अरे कैसे दे रहे हो आंसर, अरे भी आंसर नहीं देना, ठीक है ओके, चलो भई, डायप्टर होता है, लेंज की समता का मातरक, लेंज की सकती का मातरक क्या होता है, डायप्टर यानि ए नंबर आप्शन जो होता है, वो हमारा बिल्कुल करेक्ट है आगे चलेंगे हम लोग question number 11 की तरफ चलेंगे और ये हम लोग पढ़ चुके है जब हमने प्रकास पड़ा था फिजिक्ष में उस समय मैं आपको बहुत अच्छी तरिकी से यह बता चुका हूँ चलो भई आगे चलेंगे अगले questions की तरफ चलेंगे question number 11 और 11 नमबर questions जो है वो कुछ इस परकार से है देखो नमली कित मैंसे कौन सा पदार्त उसमा का सूचालक है परंतु विदूद का कूछ आलक है जल्दी से आंसर दो उसमा का सूचालक है लेकिन विदूद का क्या है वो कूछ आलक है जल्दी से आंसर दो भई सेलूलाइड रबबर्ड एस बेस्टॉस या अब्रग निमली कि तमें से कौन सा पदात उस्मा का सूचा लग है परन्तु विदूद का क्या है बई कूचा लग है जल्दी से आंसर दो क्यूसर नमबर 11 का बहुत अच्छा कि उसने सोच समझ के आंसर देना 11 नमबर में गल्थ नहीं होना चीए रादे मांजू साइस में कमजूर है तो साइस को पड़ पड़ा रखा है मैंने एक दूबार वीडियो को देखोगे तो एक दम अच्छा सा समझ में आ जाएगा भई ठीक है या क्लास आ जाओ क्लास में आपको समझा देंगे बहुत अच्छा सबास अब्रक हाजी तो राइट आंसर बिल्कुल सही है अब्रक जिसको हम लोग जो है माइका के नाम से भी जानते हैं ये चीज़ ध्यान में रखना इनी की ऑप्शन नमबर डी जो है ये हमारा क्रेक्ट आंसर हो जाएगा सबास अब्रक इसका जो है वो क्रेक्ट आंसर होगा बहुत अच्छा चलो भई आगे चले अपने अगले कोशन की तरफ चलेंगे और अगला हमारा कोशन जो है वो इस परकार से है ट्वाइल नमबर और देख लेंज वास्तों में क्या होता है और लेंज और उत्तले लेंज या बिलनाकार लेंज तो जल्दी से आंसर दो भई इसके दो जो है वो इस परकार से है चलो आप जल्दी से जो है वो questions का answer दो ठीक है आउतल लेंस और यहाँ पे हम लोग जो है वो आउतल दरपन कर देंगे वेराबर ना यास फिर जल्दी से answer दो क्या होगा दरपन या वेराब रेंटल लेनस और अवतल दरपन उतल लेनस या बेलनाकर लेंस आवर्दक लेंस वास्तों में जो है वो क्या होता है आवर्दक लेंस तो जल्दी से दो लेंस अपनको आंसर देना है लेंस में तो आवर्दक लेंस भाई कौन सी होगी जो हमको बढ़ा कर देती है बहुत अच्छा सभाज दलाराम सी आंसर दे रहे हैं स्वरम डगी ने डी आंसर तुक्का डी मस चौदरी चौटन नहीं भई बढ़ा करके हम लोग किस कहां से देखते हैं वहीं सीदिसी बात है तो वह हमारा हो जाएगा उत्तर लेंस यह चीज ध्यान में रखना यह नहीं कि आप्शन नमबर सी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर है अब भी सारी लेंस भी इसको कहते है और यह किसी भी वस्तु को जो है व बड़े आकार में करके दिखाता है बराबर यास चलो भई आगे चलते हैं आपनेक्स्ट कोशन की तरफ चलते हैं अगला हमारा कोशन नमबर है थर्टेन आज कल सड़कों पर रोसनी के लिए प्राइप पीले लेंपों का उप्यों किया जाता है उन लेंपों में निमन मैसे गैस का उप्यों किया जाता है किस गैस का सोडियम नियॉन हाइडोजन और नाइटोजन किसी गैस का उप्यों होगा भई बहुत अच्छा क्यों सब्सक्राइब कि आज कल सड़कों पर रोसनी के लिए प्राइप पीले लेंपों का प्रियों किया जाता है और उन पीले लें बास सबास very good यह नहीं कि sodium हाजी very good तो मेरे प्यारे विदार्ती यह हम लोगों ने देखा था कि सड़को पर जो रुपीले फिली जो रोशनी होती है उसके अंतरगत हम लोग जो है sodium का उपियो करते है यहनी कि यह प्यारे विदार्ती यह वही तत्वा है वही धातु है जिसको हम लोग जो है क्या कहते है यह कोमल धातु है जिसको हम लोग चाकु से आसानी से कार सकते है आई बासमन में फिर हमने इसके बारे में और क्या देखा था इसको हम लोग जो है वो किसमें रखते है तो मिट्टी के तेल में इसको हम लोग रखत प्रियोग को आई वास विज्ञापनों में हम लोग क्रते हैं यह चीज भी ध्यानमें रखनाएं भेश्य का इंदन बोलते हैं बहुत अ survivor विष्ये का इंदन और इसका उप्योग जो है इसका प्रियोग सबसे ज़्यादा इसकी मात्रा जो है वो अपने शूरी और तारोग पर पाई जाती है नाइटोजन आपको पताई हुगा कि नाइटोजन जो है वो छोटे पोदों को लंबा होने के लिए सबसे अधिक मात्रा में नाइटोजन की आऊ सकता होती है ठीक है छोटे पोदों को छोटे पोदों को लंबा होने के लिए चोटे पोदों को लंबा बराबर ना चोटे पोदों को लंबा होने के लिए किसकी आऊ सकता होगी सबसे जादा नाइटोजन की आऊ सकता होती है इसलिए हम लोग जो है चोटे पोदों पर यूरिया चड़कते हैं यूरिया में जु है वो 46% क्या होती है नाइटोजन होती है बराबर या चलते हैं प्यारे विदार्तियों अगले questions की तरफ और आज की class का second last question हमारा कुछ इस परकार से है वो देखो क्यों सने optical fiber का अविश्कार किस ने किया था सेमुल कोहने नरिंदर का पाने या पार्सी एल स्पेंसर या टी एच महा महा बहुत अच्छे क्यों सने प्यारे विदार्तियों सो समझ के questions का आंसर देना है optical fiber का अविश्कार प्यारे विदार्टियों ये optical fiber आई बास समर में ये वही fiber है जिसके अंतरगत हम लोगोंने physics में पढ़ा था पूर्ण आंतरिक प्रावर्तन की गटना होती है इसके अंतरगत सही बात है न ऑप्टिकल फाइबर जहां पर क्या होती थी है पूर्ण आंतरिक प्रावर्तन ये हमने गटना पढ़ी थी अपने प्रकास में पढ़ी थी optical fiber एक तार होती है जिसके आजकल जो सड़के तूट रही है वो इस optical fiber की वज़े से तूटी जा रही है जो कि अम लोग चड़के तोड़ करके अपने लीचे से जो तारे डालना जा रहा है न वो optical fiber वाली तारे हैं तो optical fiber का विश्कार किस ने किया जो जल्दी से आंसर दो खिस ने किया किस नमबर 14 कांसर दो क्या होगा क्या बात है लक्की राजपूद सबास गाहूल सा ने ए आंसर दिया अरे लक्की क्या बात है पहले पता था या बहुत अच्छा सबास ऐसे कुछनों का भी आंसर आपको पता है इसका मतलब आपकी तियारी बड़ी अच्छी है इस कुछन का आंसर देना मतलब आपकी तियारी जो है वो अच्छी है लकी राजपोर बहुत अच्छा सबास क्या बात है भई कोई और दे नहीं पा रही क्या कि अच्छा सब्सक्राइब करें अच्छा सब्सक्राइब कर दे लिए बिल्कुल बिल्कुल यह बीच में आपको पड़ नहीं पाया वेरी गुड सुबास आपका भी आंसर बिल्कुल सही है हाँ जी तो भई इसका आंसर बिल्कुल सही है नरेंदर कपाने ही होगा बी नंबर आंसर वेरी गुड बहुत अच्छा जिसका यह आंसर मतलब यह पहले से आप लोग जानते हो तो इसका मतलब आपकी त्यारी जो है बहुत अच्छी त्यारी है बराबर ना क्योंकि यह हर क का सिदान्त किसके पीछे का सिदान्त है ओके दिश्टी के इस्ताइत्व का सिदान्त जो है वो किसके पीछे का सिदान्त है तो जल्दी से आंसर दीजी क्या होगा जल्दी से question number आज की class का अपना last and final question है भई दिस्टी के स्टाइतों का सिधान्त जो है वो किस के पीछे का सिधान्त है भई यास ये तो right होना चाहिए sir भई जल्दी से answer दो यास सबास cinema हाँ जी तो इसका correct answer अपना जो है वो बी number option अपना बिल्कुल सही हो जाएगा ओके प्यारे विजारतियों तो आज की class हम लोग यहीं पर finish करेंगे क्योंकि हमारे आज की class के कुल 15th question जो है वो complete हो चुके है ठीक है प्यारे विजारतियों तो आशा करता हूं आज की questions जो है बहुत अच्छे लगे होंगे आपको और continue आप लोग इन किसनों का अध्यन कर रहे हैं अगर जो questions नहीं आता है आप उसको no down भी कर रहे होंगे चलो ठीक है तो प्यारे विजारतियों ऐसे ही पढ़ते रहना और ठीके continue त्यारी करते रहना ताकि आप जो है अपने लक्षे की तरफ जो है जो आपने बच्पन में जो सपना देखा था वह आपका जरूर शकार होगा बराबर ओके तो चलते हैं कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए आप सभी को मेरा जय ही जय वारत झाल झाल झाल